ये आज का नमांकन जो रहा है चोकि दूतिय चलान में सरया और मरवन परखंड के ही पदों का होना है चुनाम इसलिए मरवन और सरया परखंड के जो उमिदवार है उन्ही का आज नमिनेशन लिया जा रहा है मरवन परखंड मुख्याले परचर में मंगलवार से नमांकन की पदकिरिया शुरू हो गई सुभ़ 11 बजे से साम 4 बजे तक नमांकन की पदकिरिया चली सुभ़ 11 बजे से ही उमिदवार नमांकन को लेकर आते रहे इस दोरान वार्ड सदस्य के लिए बनाए गया कांटर पर उमिदवारों की भीर देखी गई सबसे ज़्यादा वार्ड परशत पद के लिए नमांकन हुआ नमांकन के पहले दिन कुल 102 लोगों ने अपना नमांकन परचा दाखिल किया मुखिया पद के लिए कुल 14 पंचा समिती पद के लिए 9 सरपंच के लिए 8 पंच के लिए 11 वाड सदस्य के लिए 60 उमिदवारों ने नमांकन दाखिल किया मुखिया पद के लिए पकड़ी पकोही से पुस्पा कुमारी, बरकागाउं दक्षनी पंचा से रामनात महतो, अजीत कुमार, अमरेंदर कुमार तिबारी, भटाउना से शिपसंकर प्रसाद गुपता, दसरत कुमार, सुभंकर पूर से बेबी देभी, मिथलेस कुमार मुखिया डी से लक्षमी चंदरा, रक्षा से सुनीता कुमारी, रूप वरा से सुभोध कुमार और मुहमत पुर्खाजे, पंचा से राजेश कुमार राय ने नामंकन दाखिल किया है, बुडे परिसर को CCTV कैमरे की निगरानी में रखा गया था, परते काउंटर पर नामंक रहने के कारण अविवारती दोरते रहे, नामंकन दाखिल में अन्य कागच नहीं रहने के कारण भी अविवारती भागदार करते रहे दिनांग साथ 921 को मरवन और सरय अंचल के लिए जिला परिशद पत के लिए जो नमिनेशन होना है, वह प्रखन अनुमंदल कर जाले सही होना है, और वह प्राडम कर ली गई है, पांच कुल नमिनेशन पत्र प्राप्त हो चुके हैं, और जो भी करवाई की जारी हैं, यह सभी COVID-19 के दिये गए दिसानुसार की करवाई हो रही है, और यह आज का नमिनेशन हो रहा है, जो कि दूतिय चलन में सरय और मरवन प्रखन के ही पदों का होना है चुनाम, इसलिए मरवन और सरय प्रखन के जो उमिदवार हैं, उनहीं का आज नमिनेशन लिया जा रहा ह और बाकि जो भी पद है, जो पंचायत स्तरिये, पंचायत समीति के सदस हैं, मुख्या हैं, सरपंच है, वाड है, पंच है, इन लोग का नम नमांकन उनके गिरी प्रखन में ही हो रहा है, जी, नमिनेशन का टाइम ग्यारा वज़े से चार वज़े अपड़ान तक है, जी, म 37 कुमार अंचल लदिक कारी मरवन ARO